बच्चों, निखिलम विधि से गुणा करने का एक और उदाहरण हमारे सामने है और इस उदाहरण में आप देख रहे हैं कि हमारे पास दो संख्याएँ हैं, एक हज़ार चौदह और नौ सौ चौरानवे। ये दोनों संख्याएँ एक हज़ार के नज़दीक हैं और इसलिए हम इस प्रश्न को हल करने के लिए आधार को एक हज़ार लेंगे। हमारा आधार एक हज़ार है और विचलन की जब हम बात करेंगे तो हम देखेंगे कि इस एक हज़ार से एक हज़ार चौदह कितना दूर है और नौ सौ चौरानवे की दूरी क्या है। तो इसको हम विचलन के रूप में देखेंगे तो हम यहाँ लिख लें कि संख्या हमारी क्या है और उसका विचलन क्या है। तो हमारी पहली संख्या है एक हज़ार चौदह और आप देख रहे हैं कि ये संख्या इस आधार एक हज़ार से चौदह अधिक है तो हम विचलन को लिखेंगे कि हमारा विचलन धन चौदह है। दूसरी वाली संख्या को देखिए, ये संख्या है नौ सौ चौरानवे और वो एक हज़ार से छः कम है तो यहाँ हमारा विचलन होगा ऋण छः के बराबर। तो आप जानते हैं पहले के उदाहरणों से कि हम जब गुणनफल प्राप्त करेंगे तो हमारे दो हिस्से होंगे, एक दाहिना हिस्सा होगा और एक बायां हिस्सा होगा, दाहिन, दायां भाग या बायां भाग। और दाहिना भाग प्राप्त करने के लिए हमको यहाँ पर तीन स्थान देने होंगे, क्योंकि हमारी आधार संख्या जो है वो हज़ार तक की है, इसमें तीन शून्य है तो यहाँ पर हमें इकाई, दहाई और सैकड़ा तीन अंक लिखने होंगे और ये परिणाम हमको मिलेगा इन विचलनों का आपस में गुणा करने पर। तो विचलन हमारा धन चौदह और ऋण छः है, इनको गुणा करने पर हमें चौरासी मिलेगा और चूँकि छः ऋणात्मक है इसलिए इस परिणाम को हम ऋणात्मक मानेंगे और चूँकि एक जगह खाली है तो इसे हम शून्य से पूरा करेंगे। तो हमें दाहिने हिस्से में तीन संख्याएँ मिल रही हैं, इकाई में चार, दहाई में आठ और सैकड़े में शून्य। अब बाएँ हिस्से की हम बात करें, यहाँ पर हज़ार और उसके आगे की संख्याएँ मिलेंगी हमें और इसे प्राप्त करने के लिए आपने पहले की विधियों में देखा है कि एक संख्या लें और दूसरी संख्या के विचलन को उसमें जोड़ दें, या आप दूसरी संख्या लें और पहली संख्या के विचलन को उसमें जोड़ लें। तो जो इन दोनों में से किसी भी एक तरीके का आप उपयोग करें तो जो परिणाम आएगा वो आपके उत्तर का बायां हिस्सा होगा। तो आप देखिए, पहली संख्या है एक हज़ार चौदह और उसमें आप ऋण छः का योग करें तो आपको मिलेगा एक हज़ार आठ। दूसरा तरीका आप अपना सकते हैं, आप दूसरी वाली संख्या लें जो आपकी नौ सौ चौरानवे है और इसमें पहली वाली संख्या के विचलन यानी धन चौदह का योग करें, तब आपको मिलेगा, फिर से आपको मिलेगा एक हज़ार आठ। ये दूसरा तरीका है। एक और तरीके की बात हमने आपके साथ की थी जो आधार से आपको मिलती है कि आधार में आप चाहें तो इन दोनों विचलनों को जोड़ दें तो एक हज़ार में आप चौदह जोड़ें और छः घटा दें, ऐसे में भी आपको एक हज़ार आठ ही मिलेगा। तो इन तीनों में से किसी भी एक तरीके का उपयोग करिए और जो परिणाम आपको प्राप्त होता है उसे यहाँ लिख लीजिए तो आपको मिलेगा एक हज़ार आठ। ये आपके उत्तर का बायां हिस्सा होगा। अब आगे आपको ये देखना है कि वास्तव में ये जो हमें चौरासी प्राप्त हुआ है, ये ऋणात्मक है। तो पूरे परिणाम में से हमें इस राशि को घटाना पड़ेगा और पूरी संख्या आपकी एक ज़ीरो ज़ीरो आठ है, उसके बाद इकाई दहाई सैकड़ा भी शामिल है। तो ये कुल संख्या जो होगी वो इस तरह से होगी, एक शून्य शून्य आठ और फिर तीन शून्य और जो क्रमशः इकाई दहाई सैकड़ा को बताएँगे तो संख्या हो गई इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख। दस लाख आठ हज़ार आपकी संख्या है, इसमें से आप चौरासी घटाएँ अगर तो आपको क्या मिलता है? ये आपका दस लाख और आठ हज़ार में से एक हज़ार कम हो जाएगा, सात हज़ार नौ सौ भी आपको मिलेगा और सौ में से चौरासी को आप घटाएँगे तो आपको मिलेगा सोलह। तो इस तरह से आप देखिए छः चार दस, एक एक दो और आठ दस, नौ और एक दस, सात और एक आठ और ये आपकी संख्या आ गई। तो आपको परिणाम मिला दस लाख सात हज़ार नौ सौ सोलह, जो इन दोनों संख्याओं का गुणनफल को व्यक्त करता है। तो एक बार फिर से आप देख सकते हैं कि आपने देखा कि यहाँ पर दोनों संख्याएँ एक हज़ार के नज़दीक हैं तो आपने आधार एक हज़ार लिया और यहाँ से इन दो संख्याओं को जो प्रश्न में दी हुई हैं एक हज़ार चौदह और नौ सौ चौरानवे, इनका विचलन एक हज़ार से धन चौदह माना जाएगा और इनका इसका विचलन एक हज़ार से ऋण छः माना जाएगा। और उत्तर के दो हिस्से होंगे, दाहिना हिस्सा और बायां हिस्सा। दाहिने हिस्से को प्राप्त करने के लिए आप दोनों विचलनों का गुणा कर रहे हैं, आपको चौरासी मिला और इसके ऋण होने की वजह से ये जो परिणाम आपको मिला है वो भी ऋणात्मक होगा। और इसे प्राप्त करने के तीन तरीके आपने देखे, उनमें से किसी भी एक तरीके का इस्तेमाल करिए, ये आपको संख्या मिलेगी। और टोटल जो परिणाम हुआ ये आपका दस लाख आठ हज़ार पूरा का पूरा है और इसमें से आप चौरासी घटा रहे हैं तो आपको मिल रहा है दस लाख सात हज़ार नौ सौ सोलह। तो बच्चों ये आपका परिणाम हुआ। एक बार आप कोशिश करिए और इसे फिर से बनाइए।